Completedu. It's all about learning.
Hello friends, मेरा नाम है विमल कुमार और मैं आपका कंप्लीट एजू ई लर्निंग platform पे स्वागत करता हूँ। आज का जो टॉपिक है बहुत ही शानदार है। ये टॉपिक है इंट्रोडक्शन ऑफ biology. तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में यही आता है कि व्हाट इज़ द biology. तो biology जो है वो दो वर्ड से मिलकर बना है, बायोस एंड लॉजी। और ये दोनों जो वर्ड हैं वो किस लैंग्वेज से आए हैं? ग्रीक लैंग्वेज से। तो बायोस का मतलब यहाँ पे हो गया हमारे पास में लिविंग और लॉजी का मतलब हो गया स्टडी। तो science की ऐसी ब्रांच होती है जिसके अंदर हम किसकी स्टडी करते हैं? लिविंग्स की स्टडी करते हैं। तो अब सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि लिविंग्स क्या होते हैं। तो लिविंग्स वो होते हैं जो क्या करते हैं? रेस्पिरेशन करते हैं, क्या करते हैं? अपनी बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म करते हैं, क्या होता है? सर्कुलेशन होता है, क्या होता है? मूवमेंट होता है, ग्रोथ होती है। तो ये जो सारे कैरेक्टर्स होते हैं वो किसके अंदर आते हैं? लिविंग्स के अंदर। अब अगर हम biology की बात करें तो biology थ्री चीज़ों से मिलकर बनी है। पहली ब्रांच है जूलॉजी, सेकंड ब्रांच है बॉटनी और थर्ड ब्रांच जो है मेरे पास में वो है माइक्रोबायोलॉजी। तो जूलॉजी के अंदर जो हम स्टडी कर रहे हैं वो कर रहे हैं यहाँ पे एनिमल्स की। बॉटनी के अंदर जो हम स्टडी कर रहे हैं वो कर रहे हैं यहाँ पे प्लांट्स की, और माइक्रोबायोलॉजी के अंदर जो स्टडी कर रहे हैं वो कर रहे हैं यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की। अब यहाँ पे हम अगर जूलॉजी की बात करें तो जूलॉजी के अंदर हम किसकी स्टडी करें? एनिमल्स की। तो यहाँ पे एनिमल कौन से हो सकते हैं जो सिंगल सेल है, कौन से एनिमल हो सकते हैं जो सेलुलर है, कौन से एनिमल हो सकते हैं जो टिश्यू सिस्टम वाले हैं, और कौन से एनिमल हो सकते हैं जो कैसे हैं, बहुत डेवलप कौन से हो सकते हैं, ऑर्गन सिस्टम वाले हो सकते हैं। तो अगर हम लिविंग की बात की स्टार्टिंग करें तो हमारे पास में कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जो कॉमनली आपको मिल जाते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल अपनी लाइफ के अंदर है कॉकरोच। वो इजीली आपको घरों में देखने को मिल जाता है। अगर मैं कॉकरोच के खासियत की बात करूं तो कॉकरोच को अगर हम कॉकरोच का हेड, उसका सिर निकाल दें तो वो कुछ दिनों तक क्या रह सकता है, जीवित रह सकता है। अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि अगर जो कॉकरोच है अगर उसका हम हेड ही निकाल देते हैं, सिर निकाल देते हैं, तो वो जीवित कैसे रह जाता है? तो सबसे बड़ी खासियत कॉकरोच की ये होती है कि वो हेड रीजन से कभी भी रेस्पिरेशन नहीं करता। तो वो रेस्पिरेशन कहाँ से करता है कि उसकी बॉडी के ऊपर कुछ छोटे-छोटे क्या होते हैं, पोर्स प्रेजेंट होते हैं। उस पोर्स की हेल्प से वो क्या परफॉर्म करता है, अपने रेस्पिरेशन को परफॉर्म करता है। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास में आता है ऑक्टोपस का। अब ऑक्टोपस जो है वो एनिमल के ग्रुप किससे आता है, मोलास्का से। अब देखिए ऑक्टोपस की खासियत क्या होती है। अब ऑक्टोपस जो है वो सबसे ज़्यादा फेमस कब हुआ था? वो हुआ था 2010 के अंदर, जब हमारे वर्ल्ड के अंदर क्या चल रहा था? वर्ल्ड फुटबॉल कप चल रहा था, तो वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा क्या हुआ था, फेमस हुआ था। उस ऑक्टोपस का नाम था पोल। उसकी जो भविष्यवाणी थी, प्रिडिक्शन थी, बहुत ज़्यादा क्या थी, सही थी। अब देखिए इसके अलावा ऑक्टोपस की खासियत क्या होती है कि ऑक्टोपस जो होता है उसके अंदर जो हार्ट होते हैं, जो हृदय होते हैं, वो कितने होते हैं, थ्री होते हैं, तीन हृदय होते हैं। इसके अलावा ऑक्टोपस जो होता है अपनी एट जो आर्म्स होती है उसको एक टाइम पर अलग-अलग दिशाओं में क्या कर सकता है, घुमा सकता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ऑक्टोपस के अंदर कितने ब्रेन होते हैं, नाइन छोटे-छोटे ब्रेन होते हैं। इसके अलावा जो ऑक्टोपस होता है उसके ब्लड का रंग जो होता है ब्लू होता है। अब ब्लू क्यों होता है कि उसके अंदर एक पिगमेंट होता है जिसका नाम होता है हीमोसाइनिन, उसके कारण उसके जो ब्लड होता है उसका रंग कैसा होता है, ब्लू होता है। जैसे हमारे बॉडी के बॉडी के अंदर ब्लड का रंग कैसा होता है, रेड होता है। क्यों होता है आप लोग सभी जानते हो, क्योंकि हमारे अंदर कौन सा पिगमेंट होता है, हीमोग्लोबिन। अब देखिए इसके अलावा ऑक्टोपस की खासियत है कि ऑक्टोपस अपने पूरे जीवन में एक बार ही क्या देता है, एग देता है। और जो ये एग देता है ये लगभग कितने देता है, एट्टी थाउजेंड, यानी अस्सी हज़ार एक टाइम में क्या देता है, एग देता है। दूसरी बात ये है कि जो ऑक्टोपस होता है वो जैसे ही एग देता है और जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं तो जो फीमेल ऑक्टोपस होती है वो क्या हो जाती है, भूख से मर जाती है। अब इसके अलावा क्या होता है, इसके अलावा ये होता है कि जो ऑक्टोपस होता है वो उसका हेड या सिर काटने के बाद भी वो थोड़े समय तक क्या रह सकता है, जीवित रह सकता है। ये भी किसकी खासियत है, हमारे ऑक्टोपस की खासियत है। फ्रेंड्स नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो आती है बटरफ्लाई। जो बटरफ्लाई होता है वो हम डेली लाइफ में देखते हैं। ये जो बटरफ्लाई होती है वो किससे संबंधित होती है, एक एनिमल ग्रुप से जिसका नाम होता है आर्थ्रोपोडा। अब देखिए बटरफ्लाई के अंदर खासियत क्या होती है कि जो बटरफ्लाई के फिट होते हैं वो उससे क्या कर सकती है, फूलों के ऊपर जाकर उसके टेस्ट को क्या कर सकती है, आइडेंटिफाई कर सकती है। इसके अलावा एक आपने क्या सुना होगा, बर्ड का नाम भी सुना होगा जिसका नाम है हमिंग बर्ड। अब इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है कि ऐसा बर्ड है जो वर्ल्ड के अंदर क्या सबसे छोटा है। बट आप एक चीज़ नहीं जानते होगे कि ये जो बर्ड होता है ये क्या कर सकता है, बैकवर्ड भी उड़ सकता है, यानी उल्टा भी क्या कर सकता है, ये उड़ सकता है। ये क्या है, इससे सबसे बड़ी क्या है इसकी एक खासियत है। अब देखिए अगर हम नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट के पास हमारे पास में आ जाता है ब्राजीलियन ट्री होपर। अब इसकी खासियत क्या है, इसकी खासियत ये है कि जब आप इसको देखते हो तो इसके अंदर जो बॉडी होती है, इसके बाहर जो बॉडी होती है वो आपको कैसे दिखाई देती है, हेलीकॉप्टर की तरह क्या करती है, दिखाई देती है। ये भी एक क्या है, बहुत बड़ी क्या है इसकी खासियत है।
अब देखिए फ्रेंड्स, इसके अलावा हमारे पास में एग्जाम्पल आता है कछुए का। आपने डेली लाइफ के अंदर कछुआ देखा होगा, पर आप ये नहीं जानते होंगे कि जो कछुआ होता है, अगर हम उसका हार्ट, दिल निकाल लें, उसका बाहर निकाल लें, तो वो क्या कर सकता है, फाइव डेज तक बिना क्या कर सकता है, हार्ट के भी ज़िंदा रह सकता है। ये सबसे बड़ी क्या होती है, कछुए की खासियत होती है, जो शायद आपको पता नहीं होगी। इसके अलावा एक साउथ अफ्रीका के अंदर मंकी मिलता है जिसका नाम होता है बोल्ड ओकेरी। अब देखो, ये जो मंकी होता है ये देखने में बिल्कुल कैसे दिखता है आपको, इंसानों के जैसा। ये जो मंकी होता है इसका चेहरा कैसा होता है, बिल्कुल रेड। तो जितना भी हेल्थी क्या होगा ये मंकी होगा, उतना ही चेहरा इसका कैसा होता है, रेड होता है। बट अगर कोई मंकी हेल्थी नहीं है तो उसका चेहरा कैसा पड़ जाता है, पेल यानी पीला पड़ जाता है। इसके अलावा इसकी खासियत ये होती है कि इसकी पूंछ भी क्या होती है, काफ़ी छोटी होती है। इसके अलावा मैं अगर नेक्स्ट की बात करूं तो नेक्स्ट आपने एग्जाम्पल सुना होगा बैट, बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल है, चमगादड़ आपने डेली लाइफ में देखे भी होंगे। तो ये एक एकमात्र ऐसा मैमल्स है जो क्या कर सकता है, उड़ सकता है। इसके अलावा आपने एलिफेंट को भी देखा होगा, एलिफेंट एकमात्र ऐसा मैमल है जो क्या नहीं कर सकता है, जंप नहीं कर सकता है। आपने इसके अलावा क्या देखे होंगे, जिराफ। अब जिराफ की खासियत क्या होती है, आपने देखे होंगे कि उसकी गर्दन क्या होती है, सबसे क्या होती है, लंबी होती है। बट आप नहीं जानते होंगे कि जिराफ क्या कर सकता है, अपनी जीभ से अपने कान को क्या कर सकता है, साफ कर सकता है। इसके अलावा जिराफ एक ऐसा मात्र एनिमल है जो क्या नहीं करता, कोई भी साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है। तो फ्रेंड, मेरा मानना है कि जो अपनी biology है और biology के अंदर जो जूलॉजी पार्ट है उसका संसार जो वर्ड है वो क्या बहुत शानदार है। यानी हम हर चीज़ों को क्या नहीं कर सकते हैं, अभी स्टडी नहीं कर सकते हैं। बट मैंने एग्जाम्पल दिया है कि biology जो है वो बहुत ज़्यादा क्या है, अच्छी है। अगर आप अच्छे तरीके से इसको पढ़ते हो और समझ कर इसको पढ़ते हो तो ये बहुत क्या है, शानदार है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो पार्ट है काफ़ी पसंद आया होगा। हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को क्या कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे फेसबुक और इंस्टा पेज को क्या कीजिए, लाइक कीजिए। और हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू, धन्यवाद।